माननी मंतरी महोदिया को तक्रिवन 1211 कृट्थारख किया गया है ये क्या हो रहा है? कार दिजोर माफिया है जिद तुमर कहीं भाग रहे थे जिदोल तुमर ने बंबलाष्ट किया है दिली में या कहीं पे उनके उपर एक आरोफ है उसके पक्ष और प्रतिपक्ष में कुछ लोग अपने तर्फ दे रहे हैं अभी हाई कोड में मामला चल रहा है ऐसी एमर्जनसी कैसी लिए जिसे अंदर तॉमर को अरेस्ट किया जा है कितने हफ्तों से ये बात चल रही थी कि उनके पास डिग्री फेक है मुझे याद है कि बार काउंसल ने भी कहा है कि ये डिग्री फेक है तो कही न कही पुलीस ने इसका मलब बिल्को पके सबूत ले लिए तफ्तीश करी और जब सबूत हाथ में आए तो ओगिर्फतारी के समय आ गया असली मुद्धा नेतिक है क्या कानून मंत्री की डिग्री फरजी है चार महीने से ये सवाल उठा हुआ है गिर्फतारी से पूरो मुझे सुचना दे जाने चाहिए थी मुझे कोई सुचना ने दे गए एक बिल्कुल अंजिस्टिफाइड है दोनों दो के स्पेंडिंग है इसी मामले के उपर हाई कोट में हाई कोट के सामने सारा जो भी एविडिन्स है वो रखा गया है तो पूरे दिन खूब सारे गहमा गहमी मैं आपको पहले अपने पैनल से बिलाओंगा हमने आपको पता है कि तोमर साहब गिरफतार हुए और आब वो पुलीस रवैंड में चले गए हैं मेरे जर्नलिस्ट मेरे साथ होंगे मेरा जो आज का पैनल है और मैं बिल्कुल नई बास से शुरू करूँगा कोशिश करूँगा कि आप तक उसको पहुँचा सकूए ओम थानवी साहब है हम लोग सब लोग इनको बड़े प्यार से सौमिय समपादक कहते और बड़े स्टाइल से अपनी बात तकते कपिल है नौजवान है वो स्पोक्स परसेन आम आदमी पार्टी के विजंदर गुपता है जो तीन सीटे बीजेपी के पास है कुल मिलाकर दि कहानी आपको सबको पता है ने बड़ी कहानी बड़ी सरल सी है कि तोमर साहब की दिग्रियां असली है या नकली ये मामला चार-पांस महिने से चल रहा है एक समय में इसको योगेंदर यादव और प्रशान्त पूर्शन नहीं भी उठाया अब वो अलग हो चुके हैं अब आम आद्मी पार्टी के सियासी ड्रामे बाजी ये है कि ये सब मोधी सरकार करा रही है जंग साहब से तो जंग इनकी चलती रहती है तो अब ये सब कुछ है इसमें एक पड़ा गंभीर कानून का पहलू है लेकिन मैं आपको एक पहलू बताना चाह रहा हूँ ध्यान से सु आम आद्मी पार्टी के यानि कि उनकी स्क्रीनिंग का प्रोसेस क्या होता है जिसे मैंने कहा हूँ धानमी साब बहुत सीनियर इस देश के जर्नलिस्ट है हम लोग इनको पढ़कर बढ़े हुए सबसे पहले इनी से प्रष्ट पूछूँगा इसमें बहुत सारी बाते दोखिए है जड़ा कुछ लाईने इनकी स्क्रीनिंग कमिटी का डॉक्यमेंट है या आप गूगल कर सकते हैं आदमी पार्टी के साइट पर आपको मिलेगा कोई व्यक्ति दागी है अथवा नहीं ये सिर्फ पुलीस रिपोर्ट के आधार पर नहीं आज ये पुलीस को क्वेस्चन कर रहे हैं इनको पूरा अधिकार है बलकि जनता द्वारा उपलब्द कराए गए तत्यों के आधार पर भी तै होगा कि कोई व्यक्ति द्यागी है या नहीं तोमर साहब के केस में ये जान लीजिये की ज्यादा तर जानकारी आर्टी आई के माध्यम से आई है ये तत्य आपको बता रहा हूँ फैक्स अगली पंक्ती इनकी जानिये इनके आम आदमी पार्टी के स्क्रीनिंग कमिटी की किसी व्यक्ति पर भले ही मुकदमा ना चल रहा हो लेकिन अगर उस पर संगीन आरोप है तो उसे उम्मीदवार नहीं बनाया जा सकता भले ही मुकदमा ना चल रहा हो मैं नहीं कह रहा हूँ अभिज्ञान प्रटाश ये जो आधार बनाया था आम आदमी पार्टी ने अपने उम्मीदवारों के का चायन करने का उसमें लिखा है अब इनी के लोगों ने तब जो इनके साथ थे यानि कि योगेंदर यादवा प्रशान भूशन इन्होंने इस प्रश्ण को उठाया खेर वो पार्टी से ही बाहर हो गए अब स्थिती बिलकुल अलट पलट गई ठीक है अब वो मंतरी है मौजुदा सरकार भी मंतरी है तो कैसे उनका चैन हुआ मंतरी बनने के लिए या उम्मीदवार बनने के लिए ये मुझे नहीं पता लेकिन ये इनका आज की दलील में कानून, केस, सब में नहीं जा रहा हूँ कैसे कोई उम्मीदवार आम आदमी पार्टी का बने ये उनकी चैन प्रक्रिया का हिस्सा मैंने आपको पढ़ा है इससे पहले पुलिटिकल प्लेयर्ज हमारी चर्चा में आज यसे मैंने कहा है मैं सबसे पहलो उम्म्मीदवार के पास आऊंगा ये इन्हों ने साफ सुथरी बड़ी सोच की राजनीती का आधार बताया थी आज पश्टिता ये साफ है या तो दिल्ली पुलिस को मू की खानी पढ़ेगी या बड़ी अदालते आज के फैसले को नकारेंगी लेकिन जब इन्होंने तोमर साप का चयन किया होगा त्रीनगर विधान सभाशेत्र से उनको चुनाव लड़ने का क्या ये बात उने पर लागों नहीं होई होगी सर लेकि ये मैंने कह सकता हूँ कि जब चुनाव के लिए प्रक्रिया चल रही होगी या उमीदवार जब तैक किया गया होगा तब उनके सामने कितने तथे आए लेकिन जब तथे सामने आ गए अदालत में मामला पहुंच चुका जी तो उस वक्त बहुत अच्छा पॉइंट आपने देश किया है उस वक्त ये चाहिए था केजरिवाल को कि वो इनको मंत्रीपत से अटा देते उनकी विसुस्नीता बढ़ती और उसके बाद जान चल रही है जान जब पूरी हो जाती तो होता दूसरी बात एक और है कि ये जो प्रशानत और योगिंदी आदाव चाहिए अलग हो गए उन्हों जो मुद्दे उठाए थे यही मुद्दे थे कि हमें कम से कम अपने मामले में साफ होना चाहिए दूसरा लोगपाल की बात क्यों कि लोगपाल के प्लैंक परी चुनाव जीते थे अब ना अंदरूनी लोगपाल है उसको आपने हटा दिया ना बाहरी लोगपाल है तो ये आप पार्टी के इस तरह पर जो चीज नजर आती है खामी ये है लेकिन इसके साथ सा जो चीज़ी जो तकरार होई क्यों है ये जो हमारे L.G. साहब है इन्होंने भी मेरा मानना है कि उपरा जेपाल पद की गरीमा को बहुत बट्टा लगाया है ये बहुत समभातारिक पद है और दुर्भागे से जो समभीदान की गलियां छोड़ जाती है उसका आप लाब भी उठा सकते है या जैसा सुप्रीम कूर्ट के प्रेशले में कहा गया है कि ये शोबा की चीज़े है इनको आप उस तरह से नहले चुनी हुई सरकार की कोई अगर अहमियत न रह जाए और एक केंदर का नुमाइंदा और इस इस्तर पे बात हो कि आपके खिलाब अख़बारों में जांच आगे की सीबी आई की रिपोर्ट जंग साब के खिलाब क्या है सच है जूट है क्या है अब रात तो रात आप एक व्यक्ति को एंटी करेश्टन ब्यूरो का हेड बना दें रात को तीन बजे एफाइयार दर्ज हो सुबह गरिफतारी हो ये चीज़े संदेख के गिरे में इसलिए आते हैं कल मान लीजे एफाइयार हो केंद सरकार के किसी मंतर के किलाब के आपने दो जूटे हल्पना में दिये क्या परसोन को गरिफतार किया जाएगा हम जानते हैं कि ऐसा आम तोर पे नहीं होता है तो ये जो संदेख के घेरे में चीज आती है ये चीज उस संस्ता को भी अविश्वस्ती बनाती है जो उपराजेपाल की संस्ता है लेकिन आपने ही वही पॉइंट रखा जो बुनियादी पॉइंट है यही तो आपका दावा था कि आप पारम पर एक जोड़ तोड़ जुगार हिन तेन पर्दे के पीछे की राजनीत इस उपर है तब वो ज्यादा बेहतर डंग से उपराजेपाल की कारिस्तानी जो है उसे लड़ सकते थे अगर उन्होंने उनको मंत्री मंदल से अलग कर दिया है तो आज की स्थिती में ये माननेने के बजाय के ठीक है मतलब जिसे मैं वनीश सुदिया का बयान देख रहा था कौन है ये क्या हो रहा है ये माफिया है अरे कोई दिक्कत नहीं अदालत में चल रहा है मैं तो नहीं यहां बैटकर तेह करूँगा तो जी आशितोष मैं उस पॉइंट पर भी आँँगा वो पत्रकारों से कैसे मुखातिब हुए मेरा पॉइंट ये कि फिर इतना आप आकरामक क्यों हो रहे हैं वे आपने अगर फिर आप में और बाकी पुलिटिकल सिस्टम के जो खामिया हैं उसमें फिर बड़ा बुनियादी फर्क क्या रहे गया आपनी इसी फर्क को उजागर करके जनता के सामने रखने की बात कही जनता ने उस बात को पसंद दिया और आपको 70 में से 66 सीट दी एतिहास एक ऐसा होता नहीं डिमॉक्रिसीज में सर आज इतना आकरामक हो कि क्यों इस चीज़ को डिफेंड कर रहे हैं यह सिर्फ बना रहे हैं कि हम तो बहुत अच्चे हैं यह सब हमारे उपर सिर्फ अटाक हो रहा है मैं तरह सोचता हूँ कि अगर इनको बहुत अन्वव होता यह तो इनके लिए बड़ा फाइदे का काम हुआ है क्योंकि जनता जो है यह ठीक है कि यह बात हमने मान ली कि आपको मंतरी को हटा देना चाहिए था जब तक जान सामने नहीं आती लेकिन उसके बाद जितनी दास्तान है वो सारी आपके फेवर में जाती है किस तरह से F.I.R. दर्ज हुई किस तरीके से पुलिस अधिकारी काम कर रहे है किस तरीके से जंक साब के खिलाफ C.V.I. की रिपोर्ट में जिक्र है किस तरीके से C.N.G. जो फिट्मेंट वाला मामला है उसकी जांच क्या चल रही थी यह सारी बाते हैं जब लोग पढ़ते तो उनकी सानुबुती सरकार के साथ हो थी क्योंकि मंत्री को भटा चुके होते है बढ़ा लंबा इतिहास है पुछले मनमोहन सिंग सरकार का मंत्री हटाए गए जब उनको पर आरोप लगा और तब हटाए गए या दबाव बना बीजेपी जैसी पार्टियों ने दबाव बनाया इसलिए नहीं कि कानूनी प्रक्रिया चालोग इसलिए दबाव एक परसेप्शन का होता है राजनीती में जड़ा यो पूल नहीं लड़ सकते थे उतिजना में नहीं उतिजना से आपका तर्क कमजोर हो जाता है मेरे साथ मैं आप विजिंदर गुप्ता जी बोलना चाहा रहे है स्वभावेक है कपिल जी जो आम आदनी पार्टी के तरफ से वो मेरे बातों का जवाब देंगे लेकिन मेरे साथ में सीधे चल सकता हो मुकेश मौजूद है शरत शर्मा मौजूद है मेरे साथ और साथ में आशीश जो हैं वो भी मौजूद है हमारे जर्नलिस्ट हैं जो पूरे दिन से लगातार इस खबर को पर बने हुए है मुकेश सबसे पहले वहाँ के तस्वीर आप लगातार पुलीस आप और आशीश पुलीस और अदालत पर नज़र रखे हुए थे क्या लग रहा था उम्मीद कि ये रिमान होगी कुछ दिनों के लिए तोमर जी की लुके बिलकुल जिस तरह की जो चार्जिस लगाए हैं तोमर पर उससे ये साफ हो गया था कि जो पुलिस रिमान मांगेगी लिशित पर रिमान मिल सकती है पुलिस को और वही हुआ पुलिस ने पांच बजकर साथ मैट पर जितेन तोमर को कोड में पेश किया और पैसी के बाद जो है फिर लंबी बहस हुई और बहस करी पूछे और बहस के बाद फिर यह फैस्टा आया आशीष मेरे सायोगी हैं जो कोट लंबे समय से देखते आ रहे हैं आशीष कोट के अंदर थे आशीष से पूछेगा क्या क्या खास बातें बचाव पक्ष और जो अभियोजन परक्षिफ ने रखी जिदे के साथ तरह जो पर करूँगा यहाँ पर एक बहुत सीजियर पैनल है उन्हों नहीं पूछा था कि आम आदमी पार्टी के लोगों ने आरा आरोप लगाया है कि उनके साथ बजसलूकी हुई यह सब यह सब बातें आम आदमी पार्टी ने कहीं हैं अदालत की कारवाई में क्या हुआ पुलीस क कि बातचीत में क्या हुआ थी यह सब आरोप है यह बड़ी सीरियस चार्जेज है क्योंकि पुलीस कह लिए कि यह सब कुछ इन कैमरा हुआ है तो आप दोनों लोग जरूर बताईए इसके बारे में जी बिल्कुल देखिए आसी सबसे पहले आप इताईए कि कोट में क्या क्या हुआ जी देखिए कोट में जब शुरू ही पेशी उनकी हुई तो जो वकील हैं बचावपक्स के उन्होंने यह आरोप लगाया कि पुलिस ने बिना नोटीस दिया उनको गिरफतार किया है जो स बिना नोटीस भी दिया का पूछा जांस में शामिल होने का और क्यूंकि चार्सव सटाइविस पर लगी है एक बड़ी धारा इसमें सजा साथ साल से ज्यादा है इसलिए उनको गरफतार किया है यह और फुरे में-जानश किया है इसके बाइईैं पोलिस के कि तरफ से जो वकील था उसने तमाम चीजों को बताया कि किस तरीके से पुलिस ने इन्वेस्टिकेशन की, बार कॉंसिल ओफ दिल्ली से जब उसको शिकायत मिली, किस तरीके से वो मंगेर गई, किस तरीके से वो अवाद उनिवेस्टी गई, किस तरीके से वो कॉलिज के प्रिंसिपल से मिल जिसने माक्सीत के पैसाइन थे लेकिन उसने भी गार कर दिया पुलिस ने ये भी कहा कि जो बंदेल खेंड इन्विएस्टी की का माइगरेशन सर्टिफिकेट है वो भी फरजी है इसके लाबा जो ग्रेशन की डिगरी है वो भी फरजी है और जो लौ की डिगरी है वो भी फरजी है यानकि तीन जो एहम दस्तावेज है तीनों के तीनों फरजी है जी दिखिये व, बिल्कुल उन्होंने बताया, रोल नंबर के साथ पुलिस ने बताया, के पुलिस यहाँ यहाँ गई, और सबसे बड़ी चीज पुलिस ने यह गई, के कहीं ना कहीं एक गडबड इसलिए है, के तुमर की जितनी भी डिगरियां थी, जिनको वेरिफाई करने पुलिस गई थी बिहार और यूपी, किसी भी सक्स ने उनकी डिग्रियों और मार्क सिट को जैनुवन नहीं बताया, असली नहीं बताया, इसलिए अब पुलिस चाहती है कि तोमर को एक बार लेकर फिर वहीं पर जाए, इन्वेस्टिकेशन करें, कि आखिर किन-किन लोगों उनकी फरजी डिग्री लेने में मदद किया और किस तरीके से ये सारा धंदा हुआ है, किन-किन ग्राउंड पर कोड्स से जो पुलिस रमाड मिला है, जिते हैं तोमर का, वो क्या ग्राउंड से हैं? सबसे बड़ा ग्राउंड यही है, कि जिस तरीके की पुलिस इन्वेस्टिकेशन हुई है अभी तक, क्यों जिस शक्स के साइन है मार्क सीट के उपर, वो शक्स, वो प्रिंसिपल उसकूल का, उस कॉलिज का, वो पुलिस को मना कर रहा है, कि ये साइन उसके नहीं है, क्यों युनिवेस्टि का जो कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन होता है, वो ये कह रहा है कि ये जो मार्क सीट है, ये जो डिगरी है, ये उसने युनिवेस्टि से जारी नहीं हुई, ये तमाम चीजों का, जो कॉंस्प्रेसी का मामला है, क्रिमिनल कॉंस्प्रेसी, साजिस का पत चल लए थी तो कुछ लोग ये भी कह रहे थे कि हो सकता है कि तॉमार साब की जो बागी डिग्रियां है टेंथ की एर्थ की उनकी विजात होनी चाहिए वह भी फ़रजी निकल सकती है तो मजाक के तौर पर यहां पर लोग यह भी कह रहे थी ठीक है शरद मैं जानता हूं कफि से कह रहा हूँ फिर आप लोगों को स्पष्ट कर दूँ कि अलग-अलग मसले जीतेंद्र तोमर की डिग्रिया फर्जी है असली ये एक अलग मसला है ACB का अलग मसला है और साथ में जो CNG का है वो अलग मसला और चौथा पॉइंट है इसके उपर किसी आ सकता है सबको एक साथ जोड़ कर कृप्या मत देखिएगा हम फोकस कर रहे हैं इस वक्त जीतेंद्र तोमर के फेक डिग्रीज के मामने में इतना अग्रसिव क्यों होना चाह रही है जबकि उनको पता था हम आदमी पार्टी को कि जीतेंद्र तोमर की डिग्रीज जो है वो क्वेस्चन में है उस पर RTI से जानकारी ली जा चुकी है शरद यह सवाल अप्रेल के मही में ने उठा था जब हाई कोट के अंदर भागल पर युवस्ची ने अफिडेविट दिया था और उसमें यह कहा था कि जो जीतेंद्र तोमर की जो डिग्री है वो जैन्मिन नहीं लग रही है लेकिन तब भी दबा बना और मुख्यमंत्री ने क्लारिफिकेशन मांगा जीतेंद्र सिंग तोमर से और जो नोंने क्लारिफिकेशन दिया जो जस्तावे सोपे उससे में यह बताया गया कि चीफ मिरिटर जीवाल जीमर सेटिस्वाइड है इसलिए वो मामले को महां दबा दिया गया लेकिन एक तीन चीद में आपको बताना कनूनमंत्री जेल के अंदर रहेगा तो किस तरह से बर्दाष किया जाएगा क्यानूनमंत्री जेल के अंदर रहे यह कैसे हो सकता है ने तिक्ता कहां तक आप में केस चल रहा है यह यह हो रहा है वो हो रहा है तीसरी बात अब अगर आमादी पार्टी ने दिल्ली सरकार ने जेतन सिंग तोमर ने आगे अपील करी और कोट ने जमानत नहीं दी या कुछ और कमेंट कर दिया अब्सर्वेशन दे दिया तो फिर और इससे जाद जो अभी स्थिति बनी हुए इस अगर इसी में जुम्ला है ना होलियर दंदाओ की पॉलिटिक्स आप कर रहे थे और आप स्वतह उस तरह की सियासात में फंच गए जिसके लिए पारंपरिक तोर पर नेता और नेता पॉलिटिक्स जानी जाती है शरत अब बिल्कुल मैं एक चीवर बता रहा था मैं कि नैतिक्ता की बात थी जिसके उपर अर्विन केज जिवाल ने आपको याद दिलाओं 2012 के अंदर जुलाई जंतर मंतर पर अर्विन के जिवाल ने 15 मंतरियों के खिलाफ केंदर सरकार के यूपिय सरकार के मन्मोन सिंग सरकार के 15 मंतरियों के खिलाफ अंचन किया था दस दिन का अंचन किया था और वो अंचन क्योंकि सफल नहीं हो पाई के इंदर सरकार नहीं मानी इस तीफे नहीं हुए मंत्रियों के जाच नहीं बैठी इस वरे से आमाधी पार्टी बन गई तो इसलिए यह सवाल पुछे दारता कि जब आप नेतिकता के बात किया करते थे अब आपके ओपर बात आ रही है तो आप इस दिवा क्यों नहीं ले रहे हैं आप क्यों नहीं ले ठीक है अब कपिल जी आपको और विजेरिद्र कुपता क्योंकि आप लोग पुलिटिकल साइड है पूरा समय आपके लिए नहीं प्राज जिपाल के द्वारा हमारे हाथ प आप उपराज जपाल के मसले पर खूब कारिक्रम हम करेंगे आज के तीनों मसले बड़े खुबसूर्ती से गुमा दिये जा रहे हैं तोमर साब का मसला अलग है अप चाहिए तो मैं एक एक केस को डीटेल में आपसे बहस कर सकता हूँ उपराज जपाल का मसला अलग है तो आपने शुरुआत की कि कहानी बड़ी सिंपल है साब यह कहानी सिंपल है नहीं और यह जंता भी जानते हैं कहानी अगर सिंपल होती तो इतनी सिंपल कहानी इसमे ते ही रानी जी की भी है वो भी जेल के अंदर होने चीए थी इतनी ही सिंपल कहानी रमा संकर कठेरिया की भी है वो भी जेल के अंदर होने चाहे थे और इससे भी ज्यादा बहुत ही ज्यादा सिंपल कहानी निहाल चंद जी की है बिलकुस सीधी साधी कहानी तड़ी पार हो चुके है अमिश्रा जी की है यह सारी कहानिया सिंपल होती ही लेकिन कहानी सिंपल नहीं है कहानी यहाँ से शुरू होती है कि दो दिन पहले इसके एक फाईज होती है तो कि आप यही बात हुई पिर फरक क्या है आप आप कही हमेच्छा के बारे में स्मृती रानी के बारे में निहाल चंजी आपको पूरा आजादी और इधिकार है फिर इसमें क्या लग है बेरी बात पूरी सुन लें तो समझने आजाए साथ मैं यह कहना चाहता है कि पारंपरिक राजनीती कर रहे होते तो किसी भी और राज के कानून मंत्री को ऐ पूरा समय निहीं देखे हम आपको पहले भी रांते आप मैं वैसी बहस नहीं करा था पूरा समय रात और रात आपको दूंगा आप पूर्श कर दी तीन आदमी से ही लेकिन आप प्रिंसिपल आप्पोसेशन पार्टी असेमली में तो मैं यही कहना चाहता हूं पारंपरिक राजनीती में सधी बदी बात होती है आज चुनोती किस बात की है चुनोती इसी बात की है कि यह किसी को छोड़ने वाले नहीं है इसलिए इनको दबाव में लाओ और इतना दबाव में लेकर आओ जिते इंतो ओमर जी के मामले में आपने का moral high ground ले लेना चाहिए था और moral high हाई ग्राउंड तो क्या रात और राद करके जेल में डाल देंगे नई लिया मारल हाई कानून का पालनी किया जाएगा नोटिस नहीं होगा और आप मंतिotle को उठाकर गिरफेंगे आदवादी विरोधी शक्ति विछले थो एक चुपा से सुन रहा हूँ एक मंतरी को एक कंदरी को एक मंतरी को धर पर आप आदमी के तरह चलेंगे फिर आम। में बलब सुद्धा के बोगी हैं और सरकार को बदनाम करना है घुन के मंत्री होने के करण किया गया है तो इबात तो आईगी कि मंत्री को मंत्रि ने के करण गिरफतार कर रहे हो और पूरा ड्रामा क्रियेट कर रहे हो तो उसके पीछे आपको प्रोसीजर फॉलो करने जाए थे कानून और सम्विधान की रख्षा करने की बात होनी चाहिए थी लेकिन साथ में एक बात हो रहे हैं पर आज इस पर श्टोकर आ रही है यह जो CNG स्कैम की फाइल खुलती है और जिसकी आच राजभवन तक जाती है और उससे 7 RCR में बैटे पधानमंतरी मोधी जी तक भी हिलते हैं अब आप CNG पर आ रहे हैं इस पर आप बीजेपी पर पुरा रोप लगाएं कोई अतराज नहीं यह जो लॉजिक बार बार दिया जा रहा है इतना अगर उनके खिलाफ कारवाई हो गई मेरी समझ के यह बाहर है इसमें इतना अक्रमक होने के क्या जरूएत है अभी तो मैंने अक्रमक को क्यो बात कही नहीं है आपसे मैं तो बिल्कु सरहत तरीके से आपसे कह रहा हूँ मैं भी आपसे प्यार से पूछ रहा हूँ कि ये मंत्री मंत्री वाला पॉइंट बार बार क्यों हो अगर मंत्री ना होते तो गिरफतार ना होते क्योंकि आमानी पार्टी सरकार के मंत्री को गिरफतार करें अगर मंतरी ना होते हैं तो यह काम ना हुआ होता है इसी लिए किया गया है अपने पॉइंट रखा कुल मिलाकर थानवी साब यह बात आ रही है मंतरी को आपने कैसे हाथ डाल दिया तो बते गुपता जी अब आप लोग क्या कहना चाहा है तो बात कहना चाहूंगा पहली बा जो मंतरी है जी फरजी डिग्रियों का रैकेट तो नहीं चलाता उन रैकेट लेर्स के साथ तो नहीं मिलावा क्योंकि जब तीन डिग्री इसके पापनी मैं वही कह रहा हूं कि एक बहुत बड़ा रैकेट आई है जिसका वो हिस्सा हो सकता है एक मिनट एक मिनट इसको जरान बात नहीं है कि एक व्यक्ती निगरी के पास हर डिग्री जिजेंद्र जी पुलीस कमिश्टर दिन रहे है अपसारिक तोर पर कह चुछी है कि पुलीस स्टैंड तो पुलीस की बहुत बड़ी शर्मसारिता होगा गर पुलीस का वर्जिंग गलत बिखेगा ये पुली सारी बाते आ गई हैं पूरी तरह से सामने आ गई हैं उसको अब आप कितना भी घुमा लीजिए वह आपके उपर है मैं अभी गयान एक बात जाना चाहता हूं कि जिस संगीन अपराद में वह जेल गया है या गिरफतार किया गया है उसी प्रदेश की एंटी करफशन इस ने उसका कॉंगिजेंस क्यों नहीं लिया अभी तक एक बार भी